हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त Gaurav testbook डॉट कॉम पे स्वागत करता है, जहां पर हम कर रहे हैं railway group D and NTPC CBT 2 की जनरल साइंस। तो फटाफट से सभी लोग एक बार जुड़ जाएंगे और सभी एक बार शेयर कर देंगे, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग यहां पर आ सके। तो भाई सबको गुड मॉर्निंग। हाँ दीनानाथ जी, भास्कर जी, गुड मॉर्निंग। फटाफट से एक बार शेयर कर दीजिए और कह दीजिए भैया साइंस की क्लास स्टार्ट हो चुकी है, और एक बार जुड़ जाएंगे जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग कंपटीशन कर सके। ठीक है, तो भैया एक बार थम्स अप जरूर करिएगा अगर मेरी वॉइस और स्क्रीन आपको क्लियर दिख रही है तो। हाँ जी, यहाँ पे destroyer, hi Ujala, good morning. फटाफट से एक बार जुड़ जाइए और देखते हैं आज किसको कितने क्वेश्चंस बनते हैं, क्योंकि कल की क्लास में भैया जोरदार जंग हुई थी। आज भी हम क्या करेंगे, एक जोरदार जंग करेंगे। एक बार फटाफट से थम्स अप कर दीजिए जिससे मैं आगे की स्लाइड की तरफ बढ़ सकूं। हाँ जी सूरज, गुड मॉर्निंग। जल्दी से थम्स अप करेंगे जिससे मैं आगे बढ़ूं। Priya good morning, Bhaskar ji okay. तो यहाँ पे थम्स अप आ चुका है दोस्तों। अभी तक हमने कल किए थे जनरल साइंस के क्वेश्चन, सिमिलरली आज हम करने वाले हैं यहाँ पर जनरल साइंस के, जो कि रेलवे ग्रुप डी और एनटीपीसी सीबीटी 2 के लिए, दोनों के लिए यहाँ पर होगा। अच्छा, कल शाम की क्लास एक्चुअली यूट्यूब की ग्लिच की वजह से नहीं चली थी, लेकिन आज जरूर होगी आपकी क्लास, उसकी टेंशन आपको बिल्कुल नहीं लेनी है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बढ़ते हैं मोटिवेशनल कोट की तरफ। मोटिवेशनल कोट आज का है, जिनको अपने काम से मोहब्बत होती है फिर उनको फुर्सत कहाँ होती है। बिल्कुल सही बात है, जिनको अपने काम से मोहब्बत है, प्यार है, भाई मुझे पढ़ाई करना है, मुझे देना ही है। कई बार क्या होता है कि लोग चले जाते हैं, सर आज फंक्शन है चला जाता हूँ, शादी है चला जाता हूँ, बर्थडे है चला जाता हूं, लेकिन जिनको मोहब्बत है वो क्या कहते हैं, शादी हो चाहे बर्थडे हो, हमें तो बैठ के पढ़ना है, मतलब पढ़ना है। तो भैया सही बात है, पढ़ाई करोगे, मोहब्बत करोगे तो फुर्सत तो बिल्कुल नहीं रहनी है और सिलेक्शन लेके ही रहना है। हाँ जी, अटोनू good morning, Pratyush <laughs> you are looking handsome. भाई मैं हैंडसम क्या लिख रहा हूं भाई, आप जैसे दोस्त अगर हो तो चेहरे पे चमक और खूबसूरती तो अपने आप बढ़ जाती है। चलिए बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ, और पहला प्रश्न आपके सामने ये रहा। जल्दी से बताएंगे सभी लोग इसका जवाब। What is the other name of Galileo's laws of falling bodies? Galileo law की गिरती हुई वस्तु के नियम को दूसरा नाम क्या दिया जाता है? Law of motion, Newton first law of motion, Newton second law of motion और Newton third law of motion.
जल्दी से बताएंगे, देखते हैं किसके करेक्ट आंसर आते हैं। अभी तक तो भाई किसी का भी करेक्ट नहीं आया है। क्या बात है, आज लगता है खा कर नहीं आए, नाश्ता करके आएंगे, नहीं आए भाई। <clears throat> यहां पर उजाला कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, बाकी लोगों का क्या कहना है? लगता है भाई आज ना तो कॉफी पी है, ना चाय पिया है, ना नाश्ता किया है, तभी तो इतना टाइम लग रहा है। जल्दी से कहेंगे क्या बोलते हैं। वेरी गुड प्रत्युष, बहुत बढ़िया। अशोक महतो वेरी गुड। यहां पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों Newton first law of motion. क्या बोला जाता है? Newton first law of motion कहा जाता है। बहुत बढ़िया, second option is correct. Very good Ravi Kumar. आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन उससे पहले देखिए न्यूटन ने तीन लॉ दिए थे, ठीक है, तो याद रखिएगा। और उसको जो फर्स्ट लॉ है उसी को हम क्या बोलते हैं, गैलीलियो लॉ भी बोलते हैं। न्यूटन का जो थर्ड लॉ है बहुत बार पूछा जाता है, action reaction law, every action has its own reaction, ठीक है, जितना एक्शन होगा उतना ही रिएक्शन होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। What is the process of removal of waste product from the human body known as? मानव शरीर से अपशिष्ट उत्पादों को त्यागने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? यूरिनेशन, न्यूट्रिशन, इजेशन और एक्सक्रीशन। हाँ जी रणबीर कुमार बिल्कुल सही है। थ्री नहीं होगा उधर पे, वहां पर होना चाहिए बी ऑप्शन, फर्स्ट लॉ, ठीक है। Priya ji very good, Ravi very good. यहां पर बताते हैं कौन सा होगा ऑप्शन करेक्ट, जल्दी से देखिए दोस्तों, जितना जल्दी जल्दी हम बताएंगे उतना जल्दी जल्दी रिवीजन होंगे और स्पीड भी आपकी बढ़ेगी, तो आपको फटाफट से आंसर देना है। रणबीर कह रहे सर वन होना चाहिए, प्रत्युष कह रहे सर एक्सक्रीशन। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे कंफ्यूज हो गए आप, urination is also part of excretion, ठीक है, लेकिन एक्सक्रीशन के अंतर्गत सारा आ जाता है जो कि ह्यूमन वेस्ट होते हैं जो भी, उसको निकालने में, ठीक है। तो एक्सक्रीशन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, सिर्फ यूरिनेशन नहीं होगा दोस्तों, एक्सक्रीशन होगा, ये याद रखिएगा, मलोत्सर्जन होता है, ठीक है। D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने, which of the following chemical substances is present in bones and teeth? हड्डियों और दांतों में निम्न में से कौन सा रासायनिक पदार्थ होता है? Calcium phosphate, calcium chloride, calcium sulphate और कैल्शियम बोरेट। हाँ जी, हाँ जी अंजलि, गुड मॉर्निंग। दोस्तों लगता है अभी तक आप नाश्ता नहीं किए हैं, ब्रेकफास्ट जरूर करके आया करिए दोस्तों, जिससे क्या होता है एक एनर्जी जो बॉडी में होती है वो दौड़ सी जाती है। और भाई आप तो साइंस स्टूडेंट हो तो आपको पता होना चाहिए कि जो खाना आप खाएंगे उसी से आपका एटीपी फॉर्म होगा, ठीक है।
एडोनिन ट्राइफॉस्फेट जिसको कहा जाता है, तभी तो फॉर्म होगा और तब आपको एनर्जी मिलेगी, और तभी आपके सेल में power house of the cell जिसको माइटोकॉन्ड्रिया कहा जाता है वो अपना वर्क कर पाएगा। ठीक है, तो सारी चीजें जुड़ी हुई हैं। बायो इस्तेमाल करिए, फिजिक्स इस्तेमाल करिए। Yes, option number one is correct. यहाँ पे कैल्शियम फॉस्फेट बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा दोस्तों? Calcium phosphate is the correct answer. Very good Priya, Ajay, Muskan. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, the function of vitamin K. ओए होए होए, विटामिन के के कार्य डैश में है, regulation of calcium and phosphorus metabolism, blood clotting, respiration या कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म। जल्दी से बताएंगे। यहां पे अंजलि कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, बाकी लोगों का क्या कहना है? ओके जल्दी से बताएंगे। क्लॉटिंग के लिए बोल रहे हैं, एम ने क्लॉटिंग के लिए कहा है। सुशील कह रहे सर बी ऑप्शन, अजय कह रहे sir B option, Pratyush very good, बहुत बढ़िया, भास्कर बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा भैया ब्लड क्लॉटिंग। ठीक है, अब देखिए हमने ट्रिक याद की थी विटामिन के लिए, वो एक बार रिवाइज करते हैं भैया। ये vitamin A, B, C, D, E और के है। ठीक है, हमने कैसे याद किया था? रटा सीटीपी। क्या रटा? रटा सीटीपी, ये याद किया था दोस्तों। तो देखिए विटामिन ए के पास क्या आ रहा है? आर आ रहा है, तो मतलब रेटिनॉल। क्या हो गया? रेटिनॉल। बी के पास क्या आ रहा है? टी आ रहा है, तो थाइमिन। क्या दोस्तों? थाइमिन। ठीक है, सी के पास क्या आ रहा है? ए आ रहा है, तो एस्कॉर्बिक। क्या होगा दोस्तों? एस्कॉर्बिक। डी के पास क्या आ रहा है? सी आ रहा है, तो सी मतलब कैल्सीफेरॉल। क्या दोस्तों? कैल्सीफेरॉल। ई के पास क्या आ रहा है? टी आ रहा है, तो टोकोफेरॉल। क्या? टोकोफेरॉल। और के के पास पी आ रहा है, पी मतलब पॉलीक्यूनाइन। क्या दोस्तों? पॉलीक्यूनाइन, ये याद रखेंगे। और विटामिन के की कमी से भाई ब्लड क्लॉटिंग फिर नहीं होगी, ये याद रखिएगा, विटामिन के लेना जरूरी है। और यहाँ पे फैट सॉल्यूबल पूछेगा तो फैट में कौन सॉल्यूबल होता है? कीड़ा। कीड़ा भैया फैट में सॉल्यूबल होगा। विटामिन के, ई, डी, ए ये फैट सॉल्यूबल है। और अब इनमें से के, ई, डी, ए अगर फैट सॉल्यूबल है तो बी और सी जो बचे हैं वो वाटर सॉल्यूबल होंगे। ठीक है, हाँ जी बहुत बढ़िया एम। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने, primarily which kind of acid is present in an apple. मुख्यतः एक सेब, सेब में किस प्रकार का अम्ल मौजूद होता है? Citric acid, lactic acid, tartaric acid या मैलिक एसिड? हाँ जी विजय जल्दी से भाई, देखो यहां पर कंपटीशन होना चाहिए, कंपटीशन जब तक नहीं होगा मजा नहीं आने वाला दोस्तों। ठीक है, जल्दी से। मैलिक एसिड आया है यहाँ पर एम का कि भैया मैलिक एसिड होना चाहिए। बाकी लोग का क्या कहना है? अंजलि कह रहे हैं sir malic acid, Pratyush, Vijay, very good, Priya, Ravi. यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा मैलिक एसिड, ठीक है। क्या होगा दोस्तों? एप्पल में मैलिक एसिड मिलता है। साइट्रिक एसिड किसमें मिलता है दोस्तों? साइट्रिक एसिड मिल जाएगा आपके सोर वाले फ्रूट्स में। सोर मतलब खट्टे, फॉर एग्जांपल लेमन हो गया आपके पास, ऑरेंज हो गया, तो उनमें आपको साइट्रिक एसिड मिल जाएगा। अब लैक्टिक एसिड किसमें मिलता है? लैक्टिक एसिड आपका मिलेगा किसमें? दूध में, मिल्क में। तभी तो हम बोलते हैं ना कि दोस्तों यहाँ पे आपको लैक्टोबैसिलस एसिडोफाइलस कर्ड बनाने में हेल्प करता है, तो लैक्टिक एसिड आपको दूध में मिल जाएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद आपका टार्ट्रिक एसिड किसमें मिलेगा? ये मिलेगा इमली में। किसमें दोस्तों? इमली में मिल जाएगा। ये याद रखिएगा, टार्ट्रिक एसिड इमली में मिल जाएगा। हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Which of the following is a cold blooded animal? निम्न में से एक शीत रक्त जानवर है। फिश, चिंपैंजी, स्पैरो, ओरंगुटन। आज मैं इसको भी आपको एक ट्रिक बताऊंगा, उससे आप बड़ी आसानी से याद कर लोगे कि कोल्ड ब्लडेड कौन से होते हैं। हाँ, टेमरिंड बोलते हैं दोस्तों, टार्ट्रिक एसिड टेमरिंड में, ठीक है। यहां पे बोल रहे हैं सर, हाँ जी, आ, जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर कि भैया कोल्ड ब्लडेड, ठंडे खून वाले कौन होते हैं? हम तो गर्म खून वाले हैं, ठंडे खून वाले यहाँ पर लोग कह रहे हैं सर फिश होना चाहिए, फिश फिश फिश, बहुत बढ़िया। तो देखिए यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर वन। अब कैसे याद करें कि सर ये कोल्ड ब्लडेड है? तो देखिए जो भी पानी के अंदर रहेगा या फिर रेप्टाइल्स रहेंगे तो वो क्या होंगे? वो होंगे कोल्ड ब्लडेड। क्या होंगे? Cold blooded. जो भी बाहर है जैसे ओरंगुटन, चिंपैंजी, स्पैरो, ये तो पानी में नहीं रहते हैं, तो ये वार्म ब्लडेड है, ठीक है। इस तरीके से हम याद कर सकते हैं। चलिए, मछली जल की रानी है, हाँ जी। आगे बढ़ते हैं। Which of the following is not a nitrogenous fertilizer? इनमें से क्या एक नाइट्रोजन उर्वरक नहीं है? Ammonium sulphate, urea, ammonium nitrate और सुपर फॉस्फेट। दोस्तों एक बार फटाफट से सभी लोग क्या करेंगे, शेयर करेंगे, और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है उन सभी से गुजारिश है लाइक करेंगे अगर आपको यहां पर सेशन में कुछ सीखने को मिल रहा है तो। हाँ जी, यहाँ पे देखते हैं करेक्ट आंसर अभी तक तो नहीं आया है, जल्दी जल्दी आंसर करेंगे दोस्तों। यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों जो होगा वो होगा वेरी गुड, अंजलि का आंसर बिल्कुल सही आया है। तो सुनहरे अक्षरों में अंजलि का नाम लिखा जाएगा कि भाई बिल्कुल करेक्ट आंसर सबसे पहले यहां पर, बिल्कुल हाँ जी, D option, D option, Priya, Pinaki, Ahmad, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, सुपर फॉस्फेट जो है वो नहीं है नाइट्रोजन फर्टिलाइजर, बाकी सारे के सारे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है which of the following is the weakest acid, निम्न में से सबसे दुर्बल अम्ल कौन सा है? H F, H C L, H N O three और एच टू एस ओ फोर। जल्दी बताएंगे। कल ही अभी मैंने आपको बताया था जब एसिड रेन होता है तो फॉर्म होता है एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर, और दोनों ही क्या है भैया? हाँ जी, M D option is correct है। उजाला शर्मा वेरी गुड। यहाँ पे, अ, जीवन, जीवन दोफ, ओके जीवन दोफ वेरी गुड। यहाँ पे आ रहा है सर ऑप्शन नंबर 2 होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर 4, कुछ कह रहे हैं 1 1 1। तो भैया जो भी 1 के साथ जा रहे हैं वो बिल्कुल करेक्ट है। क्या है? बिल्कुल करेक्ट है। क्यों? क्योंकि एच एफ जो होता है ये स्ट्रॉन्गेस्ट नहीं, ये वीकेस्ट एसिड होता है। आपको पता है एच सी एल बैटरी में यूज होती है, कहां पे यूज होती है? बैटरी में यूज होती है, ठीक है। और आपके स्टोमक में भी क्या होता है फॉर्म, एच सी एल होता है, और इसका पीएच कितना होता है? 1.5 होता है, ठीक है। तो ये तो खतरनाक एसिड है। एच टू एस ओ फोर तो राजा है, एसिड का राजा है, जिसको बोलते हैं सल्फ्यूरिक एसिड। क्या बोलते हैं? सल्फ्यूरिक एसिड बोला जाता है इसको, ठीक है। और एच एन ओ थ्री को क्या कहा जाता है? नाइट्रिक एसिड बोला जाता है, ठीक है। तो ये तो सारे के सारे खतरनाक हो गए, सिर्फ एच एफ है जो कि खतरनाक नहीं है। हाँ जी वेरी गुड भास्कर, अ, रोहित कुमार, ओके। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, लेकिन उससे पहले testbook आपके लिए लाया है रेस टू सिलेक्शन सेल, जहां पर आपको 399 में मिल रहा है, अ, 510 से भी ज्यादा एग्जाम का कवर करने का मौका और 36,000 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट। तो आप 399 में पास को बाय कर सकते हो और मॉक लगा सकते हो। पास को बाय करते वक्त आप कोड यूज कर सकते हो गैम पास। क्या है दोस्तों code? GAM pass, G A M P A S S. इस कोड को यूज करते ही आपको क्या मिल जाएगा? 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। कैसे अवेल करना है इसको फटाफट से एक बार देख लेते हैं। आपको सिंपली यूट्यूब पे जाना है। कहाँ जाना है दोस्तों? यूट्यूब पे, और testbook के किसी भी वीडियो पे चले जाइएगा। चलिए भैया ये लाइव क्लास चल रही है, इस पे अपन जाते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आ जाते हैं। भाई जिन्होंने भी लाइक नहीं किया है उसको लाइक कर देना है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए मैं जूम करता हूँ आपके लिए, तो आपको यहाँ पे एक लिंक मिल रही है, टीचर्स लिंक। इसको आप जैसे ही क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन होगा जहां पर मॉक के डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हो मंथली testbook 299, ईयरली testbook 399 और लाइफ टाइम testbook 599। अब यहां पर हम करेंगे क्या दोस्तों? जादू। जादू कौन सा? डिस्काउंट कूपन लगाएंगे। डिस्काउंट कूपन अपना क्या है दोस्तों? गैम पास है, G A M P A S S. इसको अप्लाई ही करते देखोगे आप जादू हो गया। जो भैया 299 था वो 270, जो 399 360 और जो 599 था वो हो गया 540। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो 510 से भी ज्यादा एग्जाम कवर्ड है।
सैंतीस हजार से भी ज्यादा मॉक टेस्ट और दस हजार से भी ज्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो अपने यहाँ पर मॉक लगाइए, अपनी स्पीड को दुगनी करिए और अपनी तैयारी को तेज करिए। तो चार टेस्ट मॉक का काम मेरा रोज का, ना मुझको कोई रोके ना किसी ने टोका। तो ठीक है, इस गाने को याद रखिएगा और मॉक लगाते रहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The focal length of lens of eye is under the control of, नेत्र के लेंस की फोकस दूरी किसके नियंत्रण में होती है? आइरिस, प्यूपिल, सिलरी बॉडी या कॉर्निया? जल्दी से बताएंगे यहां पर जल्दी से कि भैया जो आंख की पुतली का फोकल लेंथ होता है वो कौन कंट्रोल करता है? हाँ, ये तो nitric acid, sulphuric acid aqua regia बनाता है। बहुत बढ़िया, आपको एग्जाम में पूछा भी जाता है कि एक्वारेजिया किसका मिक्सचर होता है। बहुत बहुत बढ़िया यहाँ पे अविनाश। ऑप्शन नंबर टू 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 सभी जा रहे हैं। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा भैया सिलेरी बॉडी कैसे हो गया? यहाँ पे सिलेरी बॉडी नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पे वैसे तो आइरिस होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आप देखोगे जो यहाँ पे आपका क्या होता है लेंस होता है, उसके ऊपर ही क्या होती है आइरिस होती है। आइरिस ही क्या करती है, इसको कंट्रोल कर रही होती है और वही क्या करती है कलर प्रोवाइड करती है। क्या करती है? कलर प्रोवाइड करती है। ठीक है, हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। Refrigeration helps in food preservation by, प्रशीतन आ, किसके द्वारा खाद्य संरक्षण में मदद करता है? Killing of germs, reducing the rate of biochemical reaction, destroying the enzyme reaction और sealing food with a layer of ice. जल्दी से बताएंगे सभी लोग। हाँ जी, यहाँ पे देखिए, यहाँ पर क्या पूछा है, refrigeration helps in food preservation. जब आप फ्रिज में या रेफ्रिजरेटर में कोई भी पदार्थ को रखते हो तो वो किस तरीके से बच जाती है सड़ने से, या उसकी कैसे संरक्षण करता है। यहाँ पे लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर टू होना चाहिए। प्रत्युष, रवि, अविनाश, सुशील, उजाला। तो भैया यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा option number two, reducing the rate of biochemical reaction. वहां पर वो बायोकेमिकल रिएक्शन जो होती है उस रेट को कम कर देती है। जैसा कि हमने कल पढ़ा था कि भैया कोल्ड स्टोर में अगर कोई भी फ्रूट्स या वेजिटेबल रखा है तो वो उसका रिपनिंग जो है वो स्लो हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि रेस्पिराइजेशन जो होता है, रेस्पिरेशन वो डिक्रीज हो जाती है। ठीक है, हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Coronagraph is used for, coronagraph का प्रयोग डैश के लिए किया जाता है। Study of veins, study of blood pressure, observing the photographic the sun's corona और स्टडिंग द आर्टरीज।
हाँ जी अंश, जय हिंद, जल्दी से जुड़ जाइए फटाफट से। यहाँ पे सारे योद्धा आंसर दे रहे हैं, आपको भी देना है। ये मुश्किल की घड़ी में जब साथ सबका हो, ये मुश्किल की घड़ी में जब साथ सबका हो, जीतने से हमें कौन रोक सकता है, ये रात कौन सा हो। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे correct answer very good, C is the correct answer. क्या होगा? Observing and photographing the sun's corona. अब भैया ये कोरोना वो बीमारी वाला कोरोना नहीं है, याद रखिएगा। कोरोना ये कौन सा है? जो आउटर लेयर होती है, किसकी आउटर लेयर होती है उसको हम क्या बोलते हैं? सन की आउटर लेयर को कोरोना बोला जाता है। ठीक है, बीमारी वाला नहीं है कोरोना ये। हाँ जी बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, silk is obtained from which type of organism? रेशम किस प्रकार के जीव से प्राप्त किया जाता है? मोथ, गोट, शीप, बटरफ्लाई। इतना इजी ऑप्शन देंगे तो, तो भाई क्वेश्चन बन ही जाएगा, इतना इजी। हाँ जी, यहाँ पे कह रहे हैं हाँ सन का आउटर जो सरफेस होता है ना उसको कहा जाता है कोरोना। ठीक है, और अगर आपसे टेम्परेचर पूछ ले तो कितना होता भैया? 6000 डिग्री सेल्सियस लगभग कहा जाता है आउटर सरफेस का टेम्परेचर। ठीक है, आपको कई जगह 5989 भी मिलेगा। ठीक है, हाँ जी जल्दी बोलेंगे। ठीक है, यहाँ पे बिल्कुल, यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है, बिल्कुल यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है। नीतीश, अविनाश, बहुत बढ़िया। पिनाकी आपका नाम बिल्कुल लिया जाएगा इसमें, देखिए नाम लेने वाली कोई टेंशन की बात नहीं है दोस्तों। यहां पर आपको देना है आंसर करेक्ट। अगर आप करेक्ट दे रहे हो तो आप सही पाथ पे हो, नाम का क्या है, ठीक है, जब आप सिलेक्शन ले लोगे नाम तो ऑटोमेटिकली हो जाने वाला है। हाँ जी रितिका सिंह गुड मॉर्निंग। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following plants does not grow from seeds? निम्नलिखित में से कौन सा पौधा बीज से उत्पन्न नहीं होता है? पी, कॉलीफ्लावर, टोमेटो, पोटैटो। भैया किसान वाले देश में आप किसान वाला क्वेश्चन पूछोगे तो बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। सभी ठोक दो यहां पर इसको, बिल्कुल किसी का गलत नहीं होना चाहिए दोस्त। ये आपने देखा भी होगा घर पे, यहां पे लोग कह रहे हैं सर अभी तक तो भाई किसी का भी करेक्ट नहीं आया है। हाँ सीरीकल्चर बोलते हैं सिल्क के प्रोडक्शन को, ठीक है। यहाँ पे फोर ऑप्शन बिल्कुल बहुत बढ़िया, Avinash, devotee of Shiva, Ravi, Sushil, my aim, बिल्कुल सोमदत्त, यहाँ पे बिल्कुल पोटैटो करेक्ट आंसर होगा। जैसा कि आपको पता है ये थोड़ा सा पोटैटो बना दिया अपन ने। आपने देखा होगा पोटैटो में इसको कहा जाता है आई, क्या बोला जाता है? आई बोला जाता है। इस आई को ना हम कट करके क्या करते हैं, सॉइल में डाल देते हैं, मतलब जमीन के अंदर लगा देते हैं और फिर उसके बाद पोटैटो आता है। तो ये सीड से नहीं होता है, ये याद रखिएगा, ठीक है, पोटैटो सीड से नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following is not a sexually transmitted disease? निम्न में से कौन यौन संचारित रोग नहीं है? गोनोरिया, सिफिलिस, ट्यूबरक्लोसिस और एड्स। जल्दी से बताएंगे यहाँ पर। अंजलि कह रहे हैं सर डी, डी यहाँ, अच्छा पहले ऑप्शन का, ठीक है, अभी इसका बताना है दोस्तों, इसका बताइए। हाँ रोप, ओके प्रीतम ने बताया सर उसको कहते हैं हम लोग रोप देते हैं, ठीक है, जो हम लगा रहे होते हैं उसको कहते हैं रोप देते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। ट्यूबरक्लोसिस प्रत्युष कह रहे हैं, एम कह रहे हैं प्रत्युष, ठीक है, टीबी टीबी टीबी, भाई टेलीविजन वाला टीवी नहीं है यहाँ पे, ट्यूबरक्लोसिस वाला है, ठीक है, बिल्कुल। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट होगा, ट्यूबरक्लोसिस। भैया एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है? एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी। क्या होता है? एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। और यहां पर ये अपने बॉडी की क्या करता है? इम्यून सिस्टम को कम करता है। एड्स क्या करता है भैया? इम्यून सिस्टम को कम करता है। एड्स को टेस्ट करने के लिए कौन सा टेस्ट यूज किया जाता है? एलिसा टेस्ट। कौन सा? एलिसा टेस्ट, ये याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने, A ball of 0.1 kg is dropped from rest when it falls through a distance of 2 meter. The work done by force of gravity is. 0.1 kilogram की गेंद को विराम अवस्था से गिराया जाता है, जब यह 2 मीटर की दूरी तक गिरती है तो गुरुत्वाकर्षण बल डैश द्वारा किए जाने वाला कार्य है। Minus one point zero six, one point nine six, one, zero point nine eight और zero, minus zero point nine eight. भैया छोटा सा न्यूमेरिकल है, डायरेक्ट यहां पर आपको बन जाएगा। लेकिन सबसे पहले मैंने आपको क्या कहा था, गिवन आप बता लिख लीजिए, आपको डायरेक्टली सब पता चल जाएगा क्या करना है। गिवन यहां पे लिख लीजिए, यहाँ पे बी ऑप्शन, क्या बात है आशीष, उजाला, क्या बात है भाई, ये तो स्पीड, ये स्पीड अगर आपकी रही एग्जाम में डेफिनेटली आप क्लियर कर लोगे, क्योंकि न्यूमेरिकल में ये स्पीड अगर आपकी आ गई, बहुत बढ़िया एम। यहाँ पे देखिए दिया क्या है भैया, यहाँ पे आपको दे दिया मास दे दिया 0.1 केजी, ठीक है, आपको क्या बोला है यहाँ पे एस दे दिया, डिस्टेंस दिया है 2 मीटर। पूछ क्या रहा है वर्क डन। वर्क डन क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट होता है कि नहीं होता है। फोर्स क्या होता है, मास इनटू ग्रेविटी होता है कि नहीं होता है, और डिस्प्लेसमेंट यहां पर आ गया। तो मास हमारे पास 0.1 है, ग्रेविटी इन्होंने कहा है कि 9.8 लेना है, और डिस्टेंस क्या है, मतलब डिस्प्लेसमेंट क्या है, 2 है। जब मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो 1.96 जूल आ जाएगा आंसर।
ठीक है, बहुत बढ़िया उजाला, वजीहा, पिनाकी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। A current of 20 microampere is flowing through a wire for 30 seconds. The charge transferred through the wire is 30 second के लिए 20 मिली एम्पियर की धारा एक तार से प्रवाहित होती है। तार के माध्यम से स्थानांतरित आवेश क्या है? Two into ten power minus four, two into ten power sorry four into ten power minus four, six into ten power minus four और eight into ten power minus four. यहां पर कुछ लोग कह रहे हैं सर बी होना चाहिए। रोहित कुमार वहां पे 1.96 होगा, 19.6 नहीं होगा, क्योंकि मास जो था वो 0.1 था और ग्रेविटी 9.8 थी और आपको 2 दिया हुआ था। तो जब आप मल्टीप्लाई करोगे two nine two eight sixteen, two nine eighteen, ठीक है, वन कैरी नाइनटी, वन नाइनटी सिक्स आ गया, दो के बाद पॉइंट लगाना है तो 1.96 होगा। पिछले आंसर बता रहा हूं, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल, यहाँ पे बी ऑप्शन बोल रहे हैं 3 हो सकता है यहाँ पे। तो भाई तुक्का नहीं मारना है, न्यूमेरिकल है। तो देखिए गिवन क्या है आपको, गिवन आपको है करंट, मतलब आई आपको दिया हुआ है 20 माइक्रो, मतलब 10 to the power minus six ampere लिख सकता हूं। माइक्रो मतलब 10 to the power minus six, thirty second दिया है, टाइम दिया हुआ है आपको 30 सेकेंड, ठीक है। अब आपको पता है करंट क्या होता है, charge flow per unit time, ठीक है। तो Q हमें निकालना है, चार्ज ही तो निकालना है, तो Q is equal to क्या होगा, IT, ठीक है। तो मैं यहाँ पे I क्या है, 20 into ten to the power minus six into thirty कर दूंगा, ठीक है। तो आप देखोगे ये जीरो ये जीरो कट गया, तो ten to the power minus four हो जाएगा और टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा, तो six into ten to the power minus four answer आ रहा है। सी आंसर होगा यहां पे, करेक्ट आंसर जो होगा सी होगा। बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया। यहाँ पे युक्ति, पिनाकी, वेरी गुड। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं नीरज। यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपके सामने, which of the following instrument record the intensity of an earthquake. निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण भूकंप के तीव्रता को मापता है? लैक्टोमीटर, हाइग्रोमीटर, थर्मोमीटर और सीस्मोमीटर। यहां पे आ रहा है सर ऑप्शन नंबर सी। अच्छा वो पिछले का बता रहे हैं, पिनाकी, एम, अंजलि। यहां पे बताइए कौन सा होगा। वेरी गुड, प्रत्युष कह रहे हैं sir option number D. Okay, seismo seismo seismo, बिल्कुल, क्या बात है भाई, मजा आ गया। कोई बात नहीं, देखिए उजाला, जब आपका रॉन्ग होता है ना तभी तो आप सीखते हो, ठीक है। यहां पर अगर आपसे एक बार गलती हो रही है, मतलब रॉन्ग हो रहा है, अगर आपने उससे सीख लिया, लर्न कर लिया, तो वो गलती आपके लिए फायदेमंद है। लेकिन उसके बाद अगर आप बार बार गलती करोगे तो फिर वो गलती माफ नहीं होगी, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा भैया ऑप्शन नंबर 4 होगा, सीस्मोग्राफ, ठीक है, ये याद रखिएगा। यहाँ पे देखिए लैक्टोमीटर रखा है, तो भैया ये क्या रखा, डेंसिटी ऑफ मिल्क। क्या मेजर करते हैं? Density of milk. थर्मोमीटर से टेम्परेचर, ठीक है, क्या करते हैं? टेम्परेचर। हाइग्रोमीटर से क्या कहते हैं? जल्दी से बताएंगे, हाइग्रोमीटर से क्या किया जाता है? जिस तरीके से हाइड्रोमीटर के किया जाता है, स्पेसिफिक डेंसिटी को मेजर किया जाता है, हाइग्रोमीटर से क्या करते हैं? हाँ जी, अ, मुनराज, जल्दी से बताइए। यहाँ पे ह्यूमिडिटी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या होगा? ह्यूमिडिटी होगा, ठीक है, ये याद रखिएगा एग्जाम में। हाइड्रोमीटर डेंसिटी और यहाँ पे हाइग्रोमीटर ह्यूमिडिटी, ये याद रखिएगा, कंफ्यूजन होता है एग्जाम में। तो दोस्तों अभी तक जिसने भी शेयर नहीं किया है सभी से गुजारिश है शेयर करेंगे और क्या करेंगे, लाइक करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Composition percentage of CaO and SiO2 in Portland cement. Portland cement में CaO and SiO2 की संयोजी प्रतिशत कितनी होती है? 50 to 60% and 20 to 25, 85 to 90% and 40 to 45, uh, 60 to 68, 17 to 24, 3 to 10% और 80 to 90%। जल्दी से बताएंगे। हाँ जी Pinaki, humidity is the correct answer. Hygrometer को ह्यूमिडिटी मेजर करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। हाँ अंजलि कह रहे हैं सर स्किप करूंगी मैं इस क्वेश्चन को, ठीक है भैया। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा option number 1। Very good Pratyush, बहुत बढ़िया। प्रत्युष भाई क्या खाकर आए हैं, आपका सुनहरे अक्षरों में नाम लिख देते हैं भैया, बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, ठीक है। तो इसी तरीके से तैयारी करनी है, कोई भी क्वेश्चन छूटे ना पावे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। नहीं, ऑप्शन नंबर 1 होगा दोस्त, बी नहीं होगा, A is the correct answer. जहां पर कैल्शियम ऑक्साइड लगभग 50% के पास होता है और SiO2 जो होता है वो 20 से 25% होता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following gases is referred to as laughing gas? निम्नलिखित में से गैसों में से किसे लॉफिंग गैस कहा जाता है? Carbon dioxide, carbon monoxide, nitrogen, nitrous oxide, sulphur dioxide. जल्दी से बताएंगे। नाइट्रस ऑक्साइड प्रत्युष कह रहे हैं, बाकी लोगों को क्या कहना भाई, प्रत्युष को कोई भी पीछे करने वाला नहीं है क्या, फटाफट से सब एक दूसरे को पीछे करेंगे, ठीक है। देखिए एक्चुअली होता क्या है, तैयारी कै-, होती कैसी है, तैयारी मतलब है जितने भी आपके दोस्त यार हैं उनके साथ बैठ जाइए, डिस्कस करिए, उनके साथ कंपटीशन करिए, जिससे क्या होगा कि आपका स्पीड भी बढ़ेगा। फिर आप मॉक तो लगाना ही है दोस्त, मॉक शांति के मतलब शांति के साथ, मतलब पीस के साथ। शांति ऐसा नहीं किसी लड़की का नाम है और उसके साथ बैठ के लगाना है आपको टेस्ट, ऐसा नहीं है। मॉक शांति के साथ मतलब पीस के साथ बैठ के लगाना है, जिससे आपको एग्जाम वाली फीलिंग आए और आपको पता चले कि भैया एग्जाम किस तरीके से देना है, ठीक है। हाँ जी, यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है, ये याद रखिएगा। कार्बन डाइऑक्साइड का कलर क्या होता है दोस्तों, फटाफट से बताइए कार्बन डाइऑक्साइड का कलर क्या होता है, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, जल्दी से बताएंगे कार्बन डाइऑक्साइड का कलर क्या होता है। भाई अभी तक तो किसी का नहीं आया है भाई। Very good Pratyush, colourless, no colour, बहुत बढ़िया अंजलि। यहां पे होगा कलरलेस, क्या होगा दोस्तों, कलरलेस होता है। अगर मैं पूछता कार्बन का कलर, तब आपको बताना है क्या, ब्लैक कलर। कई लोग सोचते हैं सर ब्लैक होता है, स्मोक तो ब्लैक निकलती है, लेकिन दोस्त स्मोक में क्या होता है, वो पूरी तरीके से जल नहीं पाया है, उसके अंदर कार्बन है, इसलिए वो ब्लैक दिखता है। कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा तो दिखेगा भी नहीं, ठीक है। हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। येलो नहीं होता दोस्त। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of these metals have antibacterial property? इनमें से किस धातु में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं? गोल्ड, दुर्ग, प्लेटिनम या सिल्वर? हाँ जी, कार्बन डाइऑक्साइड कलरलेस होता है, कार्बन ब्लैक होता है। यहाँ पे हार्टलेस सोल बिल्कुल, यहाँ पे, यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू के साथ कई लोग जा रहे हैं। प्रत्युष कह रहे सर सिल्वर होना चाहिए, अविनाश कह रहे सर गोल्ड होना चाहिए। कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन पता नहीं, सॉल्यूशन मिला तो क्वेश्चन क्या था पता नहीं। दो ऑप्शन में कंफ्यूजन है हमारे मित्रों को, गोल्ड और सिल्वर में। देखिए गोल्ड और सिल्वर इसलिए हो रहा है क्योंकि ये लेस रिएक्टिव होते हैं। क्या होते हैं? लीस्ट रिएक्टिव होते हैं। अब आप बोलोगे सर ये लीस्ट रिएक्टिव होते हैं, मैं बोलूंगा यस, ये लीस्ट रिएक्टिव होते हैं, तभी तो हम गोल्ड के ऑर्नामेंट्स पहनते हैं, सिल्वर के ऑर्नामेंट्स पहनते हैं, नहीं तो रिएक्शन कर जाती तो क्यों ही पहनते, स्किन में रिएक्शन हो जाएगा भैया। Okay, I want to skip बोल रहे हैं मुन। चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर। क्या होगा? ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है, ये याद रखिएगा। और एक और मटेरियल होता है दोस्तों जिसमें हम पानी पीते हैं, तांबे का, आपने सुना होगा, तांबे के लोटे में पानी पियो, ठीक है, वो भी एंटीबैक्टीरियल होता है जिसकी वजह से पानी सही रहता है। हाँ जी, ज-, जीवन ने बिल्कुल करेक्ट आंसर बताया। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following mainly carries blood from different parts of our body to heart? निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य रूप से हमारे शरीर में विभिन्न हिस्सों से दिल रक्त, दिल तक रक्त पहुंचाता है? सेल्स, नर्व्स, आर्टरीज और नन ऑफ द अबव।
यस वेरी गुड पिनाकी, बहुत बढ़िया। शौरिमा ओके, रितु यहां पर जल्दी से बताएंगे। हाँ जी, यहां पे लोग कह रहे हैं सर सेल होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं नन ऑफ द अबव, कुछ लोग कह रहे हैं सर आर्टरीज होना चाहिए। तो भाई यहां पे बड़े ध्यान से आंसर देना होगा दोस्तों, बड़े ध्यान से। बोला क्या है, carried blood from different part of our body to heart. तो यहां पे करेक्ट आंसर होगा नन ऑफ दीज। क्या होगा? नन ऑफ दीज, क्योंकि different part of our body से हार्ट में कौन लेके जाता है भैया? देखिए हार्ट के केस में उल्टा होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। हार्ट के केस में अपन ने पढ़ा था कि आर्टरी जो होती है हार्ट के केस में वो क्या लेके जाती है, डीऑक्सीजनेटेड। क्या लेके जाती है? डीऑक्सीजनेटेड। और जो वीन्स होती है वो ऑक्सीजनेटेड लेके जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे लेकिन आर्टरी नहीं होती है, इसको हम कहते हैं पल्मोनरी आर्टरी। क्या बोलते हैं? पल्मोनरी आर्टरी हार्ट में। और वीन्स क्या होती है? पल्मोनरी वीन्स, ठीक है, ये याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है the chief constitution of constituent of photochemical smog is. प्रकाश रासायनिक धूम कुहा का मुख्य घटक क्या है? NO2 gas, none of the above, pan या बोथ वन एंड थ्री। जल्दी से बताएंगे दोस्त। यहां पे प्रत्युष कह रहे हैं सर फोर ऑप्शन होना चाहिए, मतलब बोथ वन एंड थ्री के साथ जा रहे हैं। आशीष भी बोल रहे हैं सर बोथ वन एंड थ्री होना चाहिए। यहाँ पे एम भी कह रहे हैं, तो भैया यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा NO2 गैस। क्या होगा? NO2 गैस जो है वो क्या है? कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ फोटोकेमिकल स्मोक है। नाइट्रोजन ऑक्साइड ये जो होता है वो क्या होता है? इसका एक पार्ट होता है, ठीक है। हाँ जी चलिए, नहीं NO2 होता है दोस्तों। यहाँ पे पेन जो पर्टिकुलर, ये यहाँ पे पर्टिकुलर जो छोटे छोटे जो आपको मिलेंगे ना पार्टिकल्स। हाँ जी वेरी गुड जीवन दोफे वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The study of virus, bacteria, algae, fungi and protozoa is called. Virus, bacteria, शैवाल, कल और प्रोटोजोआ के अध्ययन को डैश कहा जाता है। माइक्रोबायोलॉजी, एटियोलॉजी, जेरेंटोलॉजी और फिजियोलॉजी। जल्दी से बताएंगे। यहां पर आ रहा है sir option number A, Pratyush कह रहे हैं सर वन होना चाहिए, पिनाकी कह रहे हैं सर ए होना चाहिए, राहुल, आदर्श वेरी गुड, एम, युक्ति बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों माइक्रोबायोलॉजी, ठीक है। आपको पता है जो भी माइक्रो की हम स्टडीज करते हैं उसको हम बोलते हैं माइक्रोबायोलॉजी। बायोलॉजी किसकी स्टडी होती है? Study of living and non living, ये भी याद रखिएगा। फ्रूट्स की स्टडी को क्या कहते हैं दोस्तों? अभी हमने कल ही या हाल में ही पढ़ा था, फ्रूट्स की स्टडी को क्या कहा जाता है, जल्दी से बताएंगे सभी लोग।
हाँ जी, माइक्रोबायोलॉजी बिल्कुल करेक्ट है। Ritika Singh, Ujala, Pinaki, pomology, very good. Pomology कहा जाता है, क्या कहा जाता है? पोमोलॉजी कहा जाता है, ये याद रखेंगे, स्टडी ऑफ फ्रूट्स को। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, plaster of Paris is stored in a, plaster of Paris किसमें संग्रहित किया जाता है? मेटल कंटेनर में, मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर में, इंसुलेटेड कंटेनर में या ग्लास कंटेनर में? वेरी गुड, सबको पता है भाई। जीवन, उजाला, हाल्डर, ओके हाल्डर, अटोनू, भाई कैसे कैसे नाम आप लोग इतने डिफिकल्ट डिफिकल्ट नाम लेकर आते हो। हाँ भाई, इतने तो बायोलॉजी में डिफिकल्ट डिफिकल्ट आपको वर्ड नहीं मिलेंगे जितने आप लोगों के नाम डिफिकल्ट हैं। मॉइस्चर प्रूफ, ओके, यहाँ पे एम कर रहे हैं sir moisture proof, Yukti very good. यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा भैया मॉइस्चर प्रूफ। क्यों? अगर मॉइस्चर प्रूफ नहीं हुआ तो वो तो रिएक्शन कर जाएगा, और आपको पता है जैसे ही रिएक्शन करेगा मॉइस्चर से वो हार्ड हो जाएगा, ठीक है, इसलिए उसको क्या किया जाता है, मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर में रखा जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, which type of coal has highest calorific value? किस प्रकार के कोयले का सबसे अधिक कैलोरी मान होता है? एंथ्रासाइट, लिग्नाइट, पीट और बिटुमिनस। जल्दी से बताएंगे। यहां पे कह रहे हैं sir option number, very good M, बहुत बढ़िया, वहां पे रिएक्शन हो जाएगी और क्या हो जाएगा? हाँ जी, प्रत्युष कह रहे हैं sir anthracite, Bhaskar anthracite, Vicky, Yukti, Ashish, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर वन, एंथ्रासाइट जो होता है बेस्ट कोल होता है दोस्तों, बेस्ट कोल। क्यों? 90% ऑफ कार्बन होता है भैया, ठीक है, कंटेन करता है। और सबसे खराब कौन सा होता है दोस्तों? सबसे खराब होता है पीट। भैया नाम ही इसका है सबसे वर्स्ट, पीट दो भैया इसको, पीट दो। जब अच्छा ही नहीं है तो पीट ही देंगे, जब अच्छा नहीं है तो पीट ही देंगे ना इनको। तो भैया सबसे खराब पीट और सबसे अच्छा एंथ्रासाइट। हाँ जी, बहुत बढ़िया विशाल, संतोष, हाल्डर, एम। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Which of the following is not occurred during the photosynthesis? निम्नलिखित में से क्या प्रकाश संश्लेषण के दौरान नहीं होता है? Absorption of light by green plant, splitting of water molecules, reduction of carbon dioxide, utilization of oxygen. जल्दी से बताएंगे कौन सा करेक्ट आंसर होगा।
यहां पे देखिए ऑप्शन फटाफट से, आ, हरे पौधों द्वारा प्रकाश का अवशोषण, जल के अणुओं की विभाजन, कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन और ऑक्सीजन का उपयोजन। यहां पे लोग कह रहे sir fourth option, fourth option, fourth option. तो भैया बिल्कुल यहां पर जब सब फोर्थ ऑप्शन के साथ चले गए हैं तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। यूटिलाइजेशन ऑफ ऑक्सीजन कहां होता है फोटोसिंथेसिस में उस टाइम पे, मतलब फॉलोइंग नॉट अकर ड्यूरिंग, मतलब कौन सा नहीं होता है ये बताना था हमें, ठीक है। हाँ, यूटिलाइजेशन ऑफ ऑक्सीजन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। In the following reaction fill in the blanks, acid base क्या बनाएगा दोस्त बताइए, और वाटर बनाएगा। निम्नलिखित में से प्रति, प्रतिक्रिया में रिक्त स्थान भरे, अम्ल क्षार और डैश पानी बनाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, मेटल ऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस, सॉल्ट। ओए होए होए क्या बात है भाई, यहाँ पे मतलब मैं ऑप्शन पढ़ रहा हूं, यहाँ पर आंसर आ रहे हैं इतनी तेजी से, गजब, सही है। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर। अब भैया ये वो सॉल्ट नहीं है कि आप बोल दो कि NaCl वाला, ये सॉल्ट नहीं है यहाँ पे, ये सॉल्ट मतलब है कि कोई ना कोई यहां पर क्या बनेगा, कंपाउंड बनेगा, रिएक्शन करके बनेगा। तो यहां पर बनता क्या है, एसिड प्लस बेस, यहां पे बनेगा सॉल्ट, ठीक है, NaCl वाला सॉल्ट नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Which allotropes of carbon is used both as lubricant and lead in pencil? Carbon के किस अपरूप को उपयोग स्नेहक के रूप में और पेंसिल के लीड के रूप में किया जाता है? डायमंड, कोल, चारकोल, ग्रेफाइट। भैया ये तो इतना इजी क्वेश्चन कि हर कोई जवाब दे दे। अब आपको पता ही है ऑप्शन से, डायमंड कहीं यूज करेगा कोई, पेंसिल में कोई यूज करेगा क्या डायमंड को? नहीं ही करेगा, राइट। बिल्कुल जल्दी से बताएंगे वेदर वी यूज कार्बन, मतलब यहाँ पे डायमंड इन पेंसिल और नॉट नहीं करते हैं तो भैया एलिमिनेट। कोयले को करते हैं क्या भैया? नहीं करते हैं, एलिमिनेट। चारकोल को करते हैं? नहीं भैया, ये तो हम अपनी स्किन पे लगाते हैं, ठीक है, स्किन पे लगाते हैं और चमकाते हैं, तो ये भी नहीं होगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ग्रेफाइट। क्या होगा दोस्तों? ग्रेफाइट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने, potassium permanganate is used to purify water as it is. Potassium permanganate का उपयोग पानी को शुद्ध करने के लिए किया जाता है, स्टेरलाइजिंग, ऑक्सीडाइजिंग, रिड्यूसिंग और लीचिंग। जल्दी से बताएंगे, यहाँ पे आ रहा है, हाँ जी ग्रेफाइट बिल्कुल सही है, विशाल, अंजलि, जीवन, सनी, ओके। यहां पे बताना है फटाफट से कौन सा करेक्ट आंसर होगा, जल्दी से।
हाँ जी वेरी गुड, कंडक्टर है, बिल्कुल है। ऑप्शन नंबर टू कह रहे हैं यहाँ पर, बाकी लोगों का क्या कहना है? युक्ति कह रहे हैं सर सी होगा, आदर्श कह रहे हैं सर रिड्यूसिंग एजेंट होगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों होगा ऑक्सीडाइजिंग। क्या होगा? ऑक्सीडाइजिंग। क्या होगा? Oxidising, option number two. Basu, Ravi, Ajay, बहुत बढ़िया, क्या बात है भाई, बिल्कुल कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन हो चाहे कोई सा भी हो सर हम चीर देंगे, मतलब आग लगा देंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following is the purest form of iron? निम्नलिखित में से कौन सा लोहे का शुद्धतम रूप है? Cast iron, steel, pig iron, wrought iron. जल्दी से बताएंगे भैया कौन सा ऐसा आयरन है जो सबसे अच्छा आयरन है, प्योरेस्ट फॉर्म है। यहाँ पे रॉट कह रहे हैं, प्रिया भी कह रहे हैं, नहीं प्रिया कह रहे हैं सर स्टील, स्टील कैसे होगा यार, स्टील नहीं होगा प्रिया, बी ऑप्शन नहीं होगा। विकी कह रहे हैं सर ए ऑप्शन होना चाहिए, मतलब कास्ट आयरन होना चाहिए। प्रतीक कह रहे हैं सर डी, आशीष डी के साथ जा रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर भैया रॉट आयरन। क्या होगा? रॉट आयरन होगा जो सबसे होता है, और सबसे खराब जो होता है वो क्या होता है? पिग आयरन, सबसे खराब। ठीक है, अब कैसे याद करें सर? अब आपको पता है कि जानवरों में एक जानवर है पिग, जिसको हम कहते हैं सुअर। ठीक है, और सुअर को हम कहते हैं खराब, मतलब वैसे तो जानवर तो सारे ही बराबर होते हैं, लेकिन हम कहते हैं खराब जानवर है, गंदा दिखता है ना, तो खराब, सबसे खराब पिग आयरन। ठीक है, ऐसे याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है the force acting on an object perpendicular to the surface is called. वस्तु पर सतह पे लंबवत लगने वाला बल को डैश कहा जाता है। प्रेशर, वर्क, थ्रस्ट और फ्रिक्शन। जल्दी से बताएंगे। माएम कह रहे हैं यहाँ पे जल्दी से। प्रेशर, प्रेशर, प्रेशर आ रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं सर थ्रस्ट होना चाहिए। भैया यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो क्या होगा? होगा थ्रस्ट। क्या होगा दोस्तों? थ्रस्ट होगा, क्योंकि बात किसी की ये है the force acting on a perpendicular to the surface is called. ठीक है, तो वो होता है थ्रस्ट। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, brass is a mixture of, पीतल डैश का मिश्रण होता है, copper zinc, copper tin, copper nickel zinc और कॉपर एल्यूमिनियम एंड मैग्नीशियम।
जल्दी से बताएंगे दोस्त कौन सा यहां पर होगा। और सभी से गुजारिश है फटाफट से एक बार क्या करेंगे, शेयर करेंगे और लाइक करेंगे अभी, क्योंकि पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त। यहां पे आ रहा है sir copper zinc, copper zinc, copper zinc. यहां पे करेक्ट आंसर होगा भैया कॉपर जिंक। जब बोल दिया तो बोल दिया, किसी कोई भी हार नहीं मानेगा। सी you plus Z N हम बना देंगे ब्रास में, ठीक है। और अगर ब्रॉन्ज पूछ लेता दोस्तों, ब्रॉन्ज, तो ब्रॉन्ज में क्या होता है जल्दी से बताएंगे, जल्दी से। ब्रॉन्ज किसका मिश्रण होता है? ब्रॉन्ज होमवर्क है भैया। अच्छा यहाँ पे प्रत्युष ने आंसर दे दिया है, लेकिन होमवर्क नंबर वन दोस्तों आप क्लास के बाद कमेंट बॉक्स में इसको जरूर बताइएगा कि ब्रॉन्ज किसका मिश्रण होता है, जिससे हम क्लास में कल डिस्कस कर सकें। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Match the following hormones and their site of secretion. यहां पर एक तरफ हार्मोन दिए हुए हैं, ठीक है, दूसरी तरफ सी, क्या सीक्रेट करते हैं ये वो दिया हुआ है। Thyroid, oestrogen, pancreas, testosterone, testis, calcitonin और ओवरी इंसुलिन। आपको मैच करके बताना है कौन सा करेक्ट होगा। ओ भाई यहाँ पे सब लोग लाइव चैट पे आंसर दे रहे हैं, लेकिन हमने क्या कहा आप लोग को कहां करना है दोस्तों, कमेंट बॉक्स पे, जिससे कल क्या करेंगे अपन डिस्कस करेंगे किन लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है, ठीक है। हाँ जी, यहाँ पे राहुल कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर वन होना चाहिए, प्रत्युष कह रहे हैं ऑप्शन नंबर वन होना चाहिए। चलिए तो भैया यहाँ पे देखिए ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, एलिमिनेशन यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? एलिमिनेशन। आपको जो भी बनता है आप उसको उठा लो सबसे पहले, ठीक है। हाँ जी, यहाँ पे देखिए, यहाँ पर सबसे पहले आपको कुछ भी उठा लो, तो मान लीजिए टेस्टिस उठा लिया, तो टेस्टिस आपको पता है कि टेस्ट्रॉन बनाता है, मतलब सी के साथ टू ऑप्शन जाना चाहिए, तो सी के साथ कहाँ पे टू है, ऑप्शन नंबर वन में है, और ऑप्शन नंबर टू और फोर में है, तो थ्री में नहीं है, तो थ्री को एलिमिनेट कर दो, ठीक है। आपको पता है ओवरी क्या करता है, एस्ट्रोजन, क्या करता है ओवरी, एस्ट्रोजन, मतलब फोर का वन होना चाहिए। फोर का वन कहाँ, डी का वन कहाँ दे रहा है, ऑप्शन नंबर वन में दे रहा है, तो भैया ऑप्शन नंबर वन में ही दे रहा है, बाकी में नहीं दे रहा है, तो बाकी एलिमिनेट हो गए, ठीक है। तो वन ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, artificial rain is produced by seeding clouds with, कृत्रिम वर्षा बादलों में इसके सीडिंग के द्वारा किया जाता है, silver iodide, potassium nitrate, copper sulphate और सिल्वर नाइट्रेट। यहां पर आ रहा है सर होना चाहिए, One option, one option, Ajay Kushwaha, Pratyush, बाकी लोग का क्या कहना है भाई? विक्की कह रहे सर ये ऑप्शन बहुत बढ़िया, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा सिल्वर आयोडाइड। क्या? एजीआई। भैया किसी ने बुलाया और उन्होंने कहा कि एजीआई, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, which of the following is a type of protecting tissue in an animal body. निम्नलिखित में से कौन सा पशु शरीर में एक प्रकार का सुरक्षात्मक ऊतक है? Muscular tissue, epithelial tissue, connective tissue या फिर नर्वस टिश्यू। यहां पे एपिथेलियल प्रत्युष कह रहे हैं, उजाला कह रहे हैं, ओके वेरी गुड, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों एपिथेलियल टिश्यू। देखिए अब आपसे कई बार पूछा जाएगा कि भैया प्लांट सेल में और एनिमल सेल में क्या डिफरेंस है, तो आपको बोलना है प्लांट सेल में क्या होता है, सेल वॉल होता है। क्या होता है? सेल वॉल होता है, एनिमल्स में नहीं होता है। हाँ जी, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने, which mosquito carries the parasite of malaria. कौन सा मच्छर मलेरिया के परजीवी का वहन करता है? Female Aedes aegypti, female Anopheles, female Aedes aegypti, sorry male Aedes, Aedes और मेल एनोफिलीस। जल्दी से बताएंगे। यहां पर लोग कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर टू होना चाहिए। सौरभ, रवि, अंजलि, भैया फीमेल ही क्यों, मेल क्यों नहीं? फीमेल ही खून चूसेगी क्या? हंसी मजाक वाली बातें हैं, लेकिन यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है? फीमेल एनोफिलीस, ठीक है, मेल नहीं है यहाँ पे, फीमेल है, ये याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, what are the micro organisms that break down the dead remains and waste product of organisms called. मृत अवशेषों और जीवों के अपशिष्ट उत्पाद में तोड़ने के सूक्ष्मजीवित आ, क्या कहलाते हैं? कंज्यूमर, प्रोड्यूसर, डिकम्पोजर और नन ऑफ these. जल्दी से बताएंगे। यहाँ पे प्रत्युष कह रहे हैं सर डिकम्पोजर होना चाहिए। आदर्श, बासु, उषा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। आपको पता है कि डिकम्पोजर ही क्या करते हैं, डिकम्पोज करते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने, in which organ blood is stored. रक्त किस अंग में संग्रहित होता है? Spleen, liver, kidney, heart.
यहाँ पे हाँ जी डिकम्पोजर बिल्कुल सही है, रितिका, रोहित, जना, जना, जयनंदन, ओके जयनंदन। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। हाँ जी यहाँ पे करेक्ट आंसर आ रहा है भैया, स्प्लीन होना चाहिए। तो भैया बिल्कुल आपको पता होना चाहिए कि स्प्लीन करेक्ट आंसर होगा। जैसा कि यहाँ पे बात कर रहा है कि ब्लड कहाँ पे स्टोर होता है, तो स्प्लीन में होता है। अगर मैं बात करता डब्ल्यूबीसी, आरबीसी और प्लेटलेट्स कहाँ पे फॉर्म होते हैं, तो आपको कहना चाहिए बोन मैरो। कहाँ पे? Bone marrow. लेकिन जब वो खत्म हो जाते हैं तो उनको कहाँ पर खत्म होते हैं? वो स्प्लीन में। कहाँ पे होते हैं? स्प्लीन में। तो यहाँ पे स्प्लीन को क्या कहा जाता है? ग्रेवयार्ड भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ग्रेवयार्ड, याद रखिएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहीं पर आकर खत्म होते हैं डब्ल्यूबीसी, आरबीसी। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने, while going up in a group of periodic table the metallic quality, आवर्त सारणी के एक समूह में ऊपर जाते समय धातु की गुणवत्ता डैश होती है, इंक्रीज होती है, रिमेन द सेम, डिक्रीज और फर्स्ट इंक्रीज देन डिक्रीज। हाँ जी जल्दी बसे बताएंगे सभी लोग। पवन कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर वन होना चाहिए यहां पर। प्रत्युष कह रहे हैं सर डिक्रीज होना चाहिए। बिल्कुल भैया बिल्कुल, यहाँ पे रितिका बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पे राजन, रवि, भास्कर, प्रिया, बिल्कुल। जब आप यहाँ पर क्या करते हैं भैया, ऊपर की तरफ जा रहे हैं, कि यहाँ पे ऊपर की तरफ जा रहे हैं, वाइल गोइंग अप, तो ये डिक्रीज होगा। क्या होगा? डिक्रीज होगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। और नीचे की तरफ आएंगे तो क्या होगा भैया? इंक्रीज होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। What is necessary condition for rusting of iron? लोहे में जंग लगने के लिए आवश्यक स्थिति क्या है? Presence of O2, presence of CO2, absence of O2 और एब्सेंस ऑफ वाटर। भैया ये एक ऐसी रिएक्शन है जहां पर रिएक्शन होने के बाद हमारा लोहा जो होता है वो ब्राउन कलर का हो जाता है, ठीक है। हाँ जी, लोहा बिल्कुल ब्राउन कलर का हो जाता है। उसमें क्या जरूरत होती है? प्रेजेंस होती है ऑक्सीजन की जरूरत होती है कि नहीं होती है? रितिका कह रहे सर O2 होना चाहिए तभी होगा, presence of O2। Anjali very good, यहां पे करेक्ट आंसर होगा भैया प्रेजेंस ऑफ O2 और presence of H2O, presence of H2O, ठीक है। यहाँ पे तो एब्सेंस दिया है और यहाँ पे एब्सेंस दिया तो ये तो होगा नहीं, ठीक है। CO2 की जरूरत होती नहीं है, तो presence of O2, sorry O2 और H2 होती है, ठीक है, ये याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने, रायपति, टाइमिंग क्या है सर क्लास की? तो दोस्त यहां पर टाइमिंग होती है आपकी 9 से 10 बजे सुबह, सुंदर सुबह में हम करते हैं रेलवे की जीएस, ठीक है, ये याद रखिए। और शाम को एसएससी सीएचएसएल और एमटीएस क्या होने वाला है, सीएचएसएल और एमटीएस शाम को 6 से 7 बजे, 6 टू 7 पीएम। तो भैया जो भी एमटीएस और सीएचएसएल की प्रिपरेशन कर रहे हैं शाम को जुड़ना मत भूलिएगा। और दोपहर को होती है कौन सी, हिस्ट्री की क्लास होती है। क्या होती है, हिस्ट्री की क्लास, ठीक है, 2 से 3 बजे हिस्ट्री की क्लास। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, the upper part of the respiration tract provided with the small hair like structure called. श्वसन मार्ग के ऊपरी हिस्से के छोटे बालों, बालों जैसी संरचना होती है जिन्हें डैश कहा जाता है, ब्रोंकी, सीलिया, विली और एल्वियोली। जल्दी से बताएंगे सभी लोग। हाँ जी मनीषा जी गुड मॉर्निंग। सीलिया कह रहे हैं यहाँ पे, प्रत्युष रवि कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर 1 होना चाहिए। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है वो करेक्ट होगा option number 2, cilia is the correct answer. Villi कहां पे पाया जाता है, इंटेस्टाइन में पाया जाता है विली, ठीक है। ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, कैसे होते हैं, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर। सीलिया जो होते हैं ये कैसे होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर। कैसे होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। एल्वियोली कहां पाया जाता है, लंग्स में पाया जाता है, बैलून लाइक स्ट्रक्चर होता है एल्वियोली का, ठीक है, ये भी याद रखेंगे, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। हाँ जी चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following is not a bacteria used in the process of fermentation? निम्नलिखित में से कौन सा किण्वन की प्रक्रिया में प्रयुक्त जीवाणु नहीं है? स्ट्रेप्टोकोकस, ल्यूकोस्टस, लैक्टोबैसिलस या कैमी कैम्पिलोबैक्टर। जल्दी से बताएंगे, स्ट्रेप्टोकोकस या ल्यूकोनोस्टोक या लैक्टोबैसिलस या कैम्पिलोबैक्टर। यहाँ पे आ रहा है सर लैक्टोबैसिलस, भैया लैक्टोबैसिलस कह रहे हैं प्रत्युष, आदर्श, यहाँ पे प्रत्युष स्ट्रेप्टोकोकस कह रहे हैं। ओके कंफ्यूजन है, लेकिन यहाँ पे भैया करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा कैम्पिलोबैक्टर। क्या होगा दोस्तों, कैम्पिलोबैक्टर होगा। इसको याद रख लीजिएगा, ये एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है। इज नॉट अ, देखिए क्या दिया है, not a bacteria use in the process of fermentation. देखिए लैक्टोबैसिलस तो होता है फर्मेंटेशन, भैया क्या होता है, दूध जब हम लैक्टो, लैक्टिक एसिड डालते हैं उसमें, तभी तो वो लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया फॉर्म होता है, उसको सड़ाता है, फर्मेंट करता है और दही बनाता है, ठीक है। स्ट्रेप्टोकोकस भी फर्मेंट के लिए यूज होता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Which is the only non metallic element that is in liquid state at the room temperature. वह अकेला धातु तत्व कौन सा है जिसको तापमान पर, आ, कमरे के तापमान पर भी तरल अवस्था में रहता है? Francium, helium, bromium, sorry bromine और मरकरी।
यहां पे कह रहे हैं सर डी ऑप्शन होना चाहिए। उजाला कह रहे हैं सर डी ऑप्शन, प्रत्युष कह रहे हैं sir B option, Saurabh three, okay. हाँ जी, यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। देखिए मरकरी भी लिक्विड में होता है लेकिन ये मेटल होता है। कैसा होता है भैया? मरकरी क्या है? मेटल है। और ये ब्रोमीन क्या है? नॉन मेटल है। और नॉन मेटल किसमें? ये लिक्विड फॉर्म में है, ठीक है। तो यही पूछा था कि नॉन मेटेलिक एलिमेंट ऐसा कौन सा है जो कि लिक्विड फॉर्म में रहता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने, डी नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पे सी होगा। डी तो मरकरी मेटल है भैया, और यहाँ पे नॉन मेटेलिक पूछा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Which which of the following fungus is used in the making of bread? रोटी बनाने में किस कवक का उपयोग किया जाता है? एगेरियस, ईस्ट, मुकर या पाइथियम? आशु कह रहे हैं सड़ाता है तो सड़ी हुई चीज खाते हैं। तो देखिए क्या होता है, दो तरीके के बैक्टीरिया होते हैं, एक गुड बैक्टीरिया होता है और एक बैड बैक्टीरिया होता है। आप कई बार देखोगे कि कई लोग रात को ब्रश करते हैं, ठीक है। अगर आप रात को ब्रश कर रहे हो और दिन में आपने मान लीजिए नहीं भी किया सुबह उठकर, तो आपके माउथ में गुड बैक्टीरिया फॉर्म होते हैं। क्यों? क्योंकि जो आपने ब्रश कर लिया उसकी वजह से जो आपके अणु थे, जो आपने खाया था, वो सारा साफ हो जाता है, जिसकी वजह से बैड बैक्टीरिया फॉर्म नहीं हो पाते। तभी कहा जाता है भैया दिन में दो बार ब्रश करिए, सुबह और रात को, ठीक है। तो यहाँ पे भैया करेक्ट आंसर तो ईस्ट है। क्या है दोस्तों? यहाँ पे आंसर है ईस्ट, जिसको हम कहते हैं खमीर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Which one of the following polymeric material are used to making bullet proof jackets? Bullet proof jacket बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस बहुलक सामग्री का उपयोग किया जाता है? नायलॉन सिक्स सिक्स, रेयॉन, केवलार और डेक्रॉन। हाँ जी Guru Gautam, yeast is the correct answer. Bihari Babu, okay Bihari Babu ठीक है। यहाँ पे आ रहा है सर केवलार होना चाहिए, प्रत्युष कह रहे हैं। बाकी लोगों का क्या कहना है? ठीक है केवलार, केवलार ओके। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा option number three, Kevlar is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, केवलार होगा दोस्तों, केवलार, नायलॉन सिक्स सिक्स नहीं होगा, Kevlar is the correct answer. ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाता है, याद रखेंगे। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। Dash compound has OH as functional group. Dash यौगिक में एक क्रियात्मक समूह के रूप में OH है, carboxylic acid, ethanoic, acetic acid और अल्कोहल। जल्दी से बात करेंगे, जल्दी से, जल्दी से। सी ऑप्शन, सी ऑप्शन, मतलब एसिटिक एसिड बोल रहे हैं।
महाकाल भी आगे हैं यहाँ पे, ओके। यहाँ पे अल्कोहल आदर्श ने कहा है, क्या बात है भैया, इसको कैसे भूल सकते हैं, ये तो बड़ी फेवरेट चीज है, लेकिन बड़ी खराब होती है भैया, मत लेना इसको कभी भी, ठीक है। हाँ जी, यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा भैया क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर। भैया स्टूडेंट कह रहे हैं सर हमारा फेवरेट, लेकिन ये फेवरेट नहीं होना चाहिए। कार्बोक्सिलिक कैसे होगा दोस्त, कार्बोक्सिलिक नहीं होगा, अल्कोहल करेक्ट आंसर होगा OH, ठीक है। हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। ओ हो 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 हो, यहां पर समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने जम के किए जनरल साइंस के क्वेश्चन। इसी तरीके से हम कल भी करेंगे और आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। कहां पे मिलेगी दोस्तों, आपको टेलीग्राम पे सर्च करना है Gaurav Maurya sir testbook. क्या करना है दोस्तों, Gaurav Maurya sir testbook, आपको उस ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है, वहां पर आपको सारी पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएंगी, ठीक है। और अगर नहीं की गई है, आप वहां पर जाकर क्या कर सकते हो, पिंग कर सकते हो, टेक्स्ट कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएंगी, ठीक है। तो टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है, तैयारी करते रहना है, मॉक लगाते रहिएगा। और मॉक को जब आप बाय कर रहे होगे तो कोड यूज कर लीजिएगा गैमपास, जिससे आपको डिस्काउंट मिल जाए, G A M P A S S, ठीक है। और अगर आपको आज का सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन बटन को दबा लीजिएगा, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे, ठीक है। ललित कह रहे सर अभी तो आया हूं, क्लास खत्म। तो ललित देखिए, यहां पर क्लास जो होती है वो अपनी होती है सुबह नौ बजे से दस बजे तक, जहां पर हम आरआरबी का जनरल साइंस करते हैं, जीएस करते हैं। आप जुड़ सकते हैं सीएचएसएल, अगर आप तैयारी कर रहे हैं सीएचएसएल और एमटीएस की, तो आप शाम को छह से सात बजे जुड़ सकते हैं, ठीक है, छह से सात बजे। और अगर आपको हिस्ट्री पढ़ना है, अगर आपको लगता है आपकी कमजोर है और एग्जाम में और अच्छा करना है, तो हिस्ट्री की क्लासेस चलती है भैया दोपहर दो से तीन बजे, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो अपना ख्याल रखिएगा, ठीक है, पढ़ाई करते रहिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा। हम फिर से मिलेंगे एक नई क्लास में, एक नई एनर्जी के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। आपका दोस्त गौरव आपसे अलविदा लेता है। जय हिंद, जय भारत।